तो यहाँ पर मैंने जो चैप्टर स्टार्ट किया था stress strain relationship curve of the strength of material, ठीक है, इसके लिए मैंने आपको स्टैंडर्ड स्पेसिमेन बताया था कि मैं माइल्ड स्टील को प्रीफर करूँगा। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको ये चीज़ डिस्कस कर ली थी कि हम माइल्ड स्टील को प्रीफर क्यों करते हैं, why we use mild steel for the stress strain relationship, क्योंकि वहाँ पर टेंशन कंप्रेशन सेम था, ठीक है, लगभग डक्टिलिटी अच्छी थी उसकी, ठीक है, और उसकी प्रॉपर्टी भी अच्छी थी, और इसको क्या कर सकते थे, रिसाइकलेबल भी कर सकते थे, सस्ता भी पड़ता था, इसलिए हम माइल्ड स्टील को यूज़ कर रहे थे, ठीक है, क्योंकि टेस्टिंग करने पर चीज़ें क्या होती है, टूट जाती है, और टूटने के बाद वेस्ट हो जाती है। आप सोने को लेकर टेस्ट करोगे और उसको ख़राब कर दोगे, कितना लॉस हो जाएगा। तो कुछ चीज़ें आप ऐसे ही करनी पड़ती है। अब मैंने इसके लिए बताया था कि एक स्टैंडर्ड स्पेसिमेन ले लूँगा। स्टैंडर्ड स्पेसिमेन आपको नज़र आ रहा है, इसकी डायमीटर हो गई point five inch, point five inch की डायमीटर, और इसकी लेंथ यहाँ से लेकर ये जो इसकी लेंथ ली थी मैंने, that is the two inch, दो इंच की इसकी लंबाई ले ली। अब मैंने क्या किया कि एक बहुत बड़ी मशीन होती है, universal testing machine for example, बहुत बड़ी मशीन होती है, ये इस टाइप से होता है, बहुत बड़ी मशीन होती है, और यहाँ पर ये समझो इस टाइप की मशीन होती है। तो ये मैंने क्या किया कि ये स्पेसिमेन इसके अंदर रख दिया, ठीक है, ये स्पेसिमेन इसके अंदर रख दिया। यूटीएम नहीं होता, आप गूगल करना आपको मिल जाएगा, इसके अंदर रख दिया। अब यहाँ से मैं क्या करता हूँ, कंट्रोलिंग करता हूँ, तो यहाँ पर क्या होगा, इसमें फिक्स हो जाएगा ये, और फिर क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल ये रोड, ये रोड मैंने माइल्ड स्टील की फिक्स कर दी, तो क्या करूँगा, यहाँ से प्रेशर लगाऊँगा, यहाँ से भी प्रेशर लगाऊँगा, तो ये क्या होगी, इस पर प्रेशर लगेगा, तो प्रेशर लगेगा लगेगा तो यहाँ पर कोई पॉइंट आएगा जहाँ पर ये टूट जाएगी, ठीक है। जैसे प्रेशर लगाएँगे यहाँ पॉइंट आएगा, यहाँ पर टूट के दो टुकड़े हो जाएँगे, क्या होंगे, इसके दो टुकड़े हो जाएँगे। तो यहाँ पर जब मैंने प्रेशर लगाया, जब मैंने इसको खींचा, तो अलग-अलग टेस्ट करूँगा। मैंने क्या बताया था, मोस्टली टेंशन होता है, कंप्रेशन होता है, बेंडिंग होता है और शियरिंग होता है, ठीक है। शियरिंग मतलब समझ रहे हो, स्लीपिंग, ऐसे ये स्लीपिंग होता है, ये जैसे हाथ है ये स्लीपिंग हो गया, मतलब एक से दूसरे पर स्लिप होना। और स्लिप होने के लिए क्या होना चाहिए, इनके बीच में एक इस टाइप का मूवमेंट होना चाहिए एक जैसा। अगर ऐसे फिक्स कर दूँ फिर स्लिप कराऊँ तो होगा क्या, नहीं होगा। ये स्मूथ सरफेस है, लेयर में है, तो ये स्लिप हो गया, समझ में आया, ऐसे स्लिप नहीं होगा। पॉइंट क्लियर है। इसको मैं फिर से डिस्कस कर दूँगा, ये चीज़ें आपके क्लियर हो जाएगी। तो इसके लिए मैंने ये क्या किया, बहुत सारे यूटीएम यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन पर माइल्ड स्टील का एक स्पेसिमेन लिया और उसके मैंने क्या कर दिया, टेस्ट। तो यहाँ पर क्या बना, इस साइड में लिखा मैंने स्ट्रेस, यहाँ पर लिखा स्ट्रेन, तो इन पर एक कर्व बना, इसको हम नोट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ध्यान से देखना, ये डायग्राम नजर आ रहा है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, that is the A, A point आता है, ठीक है। तो ए पॉइंट क्या होता है, जहां पर स्ट्रेस, स्ट्रेस को रिप्रेजेंट करते हैं सिग्मा से और स्ट्रेन को रिप्रेजेंट करते हैं स्ट्रेन से, ठीक है। तो स्ट्रेन और स्ट्रेस का जो कर्व बनता है वो बनेगा लीनियर, ठीक है। लीनियर कर्व मतलब क्या होगा, ये कर्व बनता है दैट इज द इस टाइप से बनता है। तो यहाँ तक देखो एकदम लीनियर कर्व बन रहा है, समझ में आया।
तो कह रहा है कि फर्स्ट प्रोपोर्शनल लिमिट बोलते हैं, एक को क्या बोलते हैं, that is the proportional limit, मतलब stress is proportional to strain, और जितना स्ट्रेस में चेंज आए, स्ट्रेन में चेंज आएगा उतना ही स्ट्रेस में चेंज आएगा, that is the proportional limit, ठीक है, पॉइंट क्लियर है। और ये किसको फॉलो करता है, that is the Young's modulus, ठीक है, मतलब ये फॉलो करता है that is the Hooke's law. Hooke's law क्या होता है समझ में आया? हुक्स लॉ आपको पता होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ कि हुक्स लॉ से there the stress is proportional to strain, कि जितना चेंज स्ट्रेन में आएगा उतना ही स्ट्रेस में आएगा, दोनों की वैल्यू सेम आएगी। एक चीज और क्लियर कर दूं, पहले स्ट्रेन होगा, अगर स्ट्रेन प्रेजेंट होगा ना तो ही वहाँ स्ट्रेस प्रेजेंट होगा, ठीक है, स्ट्रेन होगा तो ही स्ट्रेस प्रेजेंट होगा। अगर स्ट्रेन की वैल्यू अगर मैं जीरो रखता हूँ तो स्ट्रेस ऑटोमेटिकली जीरो हो जाएगा, क्लियर है। तो पहले स्ट्रेन आता है फिर स्ट्रेस आएगा। तो एफ वाला पॉइंट क्लियर हो गया, that is the proportional limit, clear है। अब मैं बात करता हूँ that is the B point की, थोड़ा और ऊपर जाओ तो that is the B point, और बी पॉइंट रिप्रेजेंट करता है that is the elastic limit, समझ रहे हो। इलास्टिक लिमिट क्या होता है इसको समझो। देखो हर एक चीज मैं क्लियर कर रहा हूँ कि इलास्टिक लिमिट कहता है कि एबिलिटी ऑफ मटेरियल, समझ सुनना लिखते रहो, ability of material to regain its original shape, ठीक है, किसी भी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिससे वो अपना फिर से ओरिजिनल शेप पा लेता है, फिर से अपने ओरिजिनल शेप में आ जाता है after removal of the load, समझ रहे हो। कह रहा है कि किसी चीज़ पर मैंने लोड लगाया तो उसके शेप में कुछ चेंज आएगा, फिर जैसे ही मैंने उसका लोड हटाया तो फिर से वो ओरिजिनल शेप में आ जाता है, that is the elastic limit, ठीक है, इलास्टिक, इलास्टिसिटी, समझ रहे हो। आप सिर पर लगाने का जो रबड़ होता है उसको हाथ में लेना, उसको खींचना, उसको खींचना, तो रबड़ को जैसे खींचोगे उसकी साइज लंबी हो जाएगी, लेकिन जैसे ही आपने वापस ऐसे घिरा दिया रबड़ तो फिर से वो अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा, फिर से वो ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। मतलब वो क्या हो गया, वो उसकी क्या हो गई, इलास्टिसिटी। तो ये कह रहा है कि बी पॉइंट तक है ना, माइल्ड स्टील खींचता हूँ लेकिन ये फिर से अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाता है, that is the elastic limit, clear है। अब बी पॉइंट के बाद अगर मैं लोड बढ़ा देता हूँ, उस रबड़ को और ज़्यादा खींचता हूँ और ज़्यादा खींचता हूँ तो उसकी ओरिजिनल शेप में नहीं आ पाएगा, कुछ लिमिट तक खींचूंगा ना तब तक वो अपनी ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। पॉइंट क्लियर है, इलास्टिक लिमिट आपको क्लियर हो गया, ओके। नाउ फिर अगर बात करते हैं, फिर और ऊपर चलते हैं, ध्यान से देखना, फिर और ऊपर चलते हैं। ये यहाँ से स्टार्ट किया, ये अपना ए और बी दो पॉइंट बता दिए, ये है सी डैश और ये है सी, ये पॉइंट पढ़ना है। तो सी डैश वाला पॉइंट है that is the yield point, yield point, upper yield point और लोअर यील्ड पॉइंट, ठीक है। ये है अपर यील्ड पॉइंट, ये हो गया लोअर यील्ड पॉइंट, क्लियर है पॉइंट। और यील्ड पॉइंट में my dear friend एक चीज क्लियर कराता हूं कि ये सी डैश और ये है सी, नजर आ रहा ना, फिर से देखो ध्यान से देखना, ये है सी डैश, ये है सी, तो ये कर्व दिख रहा होगा, ये ये वाला सी डैश से सी, ये कर्व ऑटोमेटिकली नीचे आ जाता है। क्यों? Because the slipping of carbon atom, ठीक है, स्लिपिंग ऑफ कार्बन एटम। यहाँ पर क्या होगी, कार्बन की स्लिपिंग होगी, तो इसमें जो स्ट्रेस होगा ना, रेजिस्टेंस, वो कम हो जाएगा। समझ रहे हो कैसे? कार्बन एटम स्लिप होंगे, स्लिप कैसे होंगे? ठीक है, थोड़ा लोड लगाया, ये दोनों जॉइंट है, ध्यान से देखना, इस कंसेप्ट को समझना, ध्यान से देखना, ये दोनों जॉइंट है, थोड़ा सा लोड लगाया, थोड़ा सा लोड लगाया, और जब लोड लगाया ना तो एक पोजीशन ऐसी आएगी ये अपने आप स्लिप होने लग जाएगा। ठीक है, पहले तो ऐसे जुड़े हुए थे, लोड लगाया थोड़ा सा खिसका, थोड़ा और लोड लगाया थोड़ा सा खिसका, ठीक है, इलास्टिक, और फिर इसमें ये बी पॉइंट में आ गया, that is the elastic limit. थोड़ा सा और लोड लगाए तो फिर पता है लोड नहीं भी लगाओगे ना तो भी ये इसमें मतलब अपने आप ये ऐसे स्लिप होने लग जाएगा, मतलब इसमें रेजिस्टेंस आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, that is because of the slipping of the carbon atom. Carbon atom इसमें क्या होंगे, that is the slip. कैसे कार्बन एटम कैसे अरेंज होता है, इस टाइप से, इस पॉइंट में कार्बन एटम इस टाइप से होते हैं। तो यहाँ पर देखो दोनों लेयर में है तो मैंने हाथ से बताया इजीली, इजीली ये क्या होगा, अगर लेयर में होगा तो स्लिप हो जाएगा। ठीक है, मैंने क्या बताया, ऐसे होगा तो स्लिप करना आसान है, ऐसे होगा तो स्लिप करना आसान नहीं है। तो यहाँ पर कंडीशन क्या हो गई, लेयर में है तो ये क्या होगा, इजीली स्लिप हो जाएगा। पॉइंट हो गया क्लियर। सी डैश और सी के, सी डैश ऊपर वाला होता है that is upper yield point, C वाला होता है लोअर यील्ड पॉइंट। मैं पागल नहीं हूँ जो समझा रहा हूँ आपसे, एग्जाम में डायरेक्ट डायग्राम दे दिया जाएगा। ठीक है, और इसमें पूछ लिया जाएगा ये पॉइंट क्या है, ये पॉइंट क्या है, ये पॉइंट क्या है, ये पॉइंट क्या है, ए बी सी डी, इनको अरेंज कीजिए। तो कैसे करोगे, तो इसलिए कह रहा हूँ इसको ध्यान से देख लो, ध्यान से समझ लो, आपके नंबर यहाँ से फिक्स हो जाएँगे। क्लियर है, बहुत बेसिक से चीज़ें क्लियर कर रहा हूँ। Okay, now come to the next point, that is the C D. अब ये सी डी में कह रहा है कि कुछ भी नहीं, अपने आप ये आगे जा रहा है, समझ रहे हो। पॉइंट सी डी कहता है कि it is the yield plateau, मतलब कह रहा है यील्ड प्लेट्यू में कहता है without change in stress strain is continuous. C D point ये कह रहा है कि स्ट्रेस तो मेरा फिक्स है ना, स्ट्रेन, स्ट्रेन कंटिन्यूस हो रहा है। स्ट्रेस कह रहा है कोई भी रेजिस्टेंस भी नहीं कर रहा बॉडी पे, लेकिन अपने आप ये क्या कर रहा है कि खींचा जा रहा है, खींचा जा रहा है, अपने आप इसमें चेंज आ रहा है। तो इसको बोलते हैं यील्ड प्लेट्यू सी डी। मतलब कह रहा है कि मैंने कुछ स्ट्रेस नहीं लगाई, देखो स्ट्रेस फिक्स है ना, फिर भी स्ट्रेन की वैल्यू बढ़ रही है। तो when no change in stress, मतलब अपन कुछ भी स्ट्रेस अप्लाई नहीं करते बट स्ट्रेन is continuous, ठीक है, स्ट्रेन कंटिन्यूस होता है, that is the yield plateau. Clear हो गया? ओके, यील्ड प्लेट्यू। और यील्ड प्लेट्यू में क्या होगा, that is the plastic deformation. Yield plateau में इसमें क्या होगा, that is the plastic deformation. यहाँ पर क्या होगा, that is the plastic deformation. Elastic वाला मैंने बता दिया object regain its original shape, और जिस पॉइंट के बाद ऑब्जेक्ट अपना ओरिजिनल शेप गेन करना बंद कर देता है वहाँ से स्टार्ट हो जाता है, that is the plastic deformation. वहाँ से प्लास्टिसिटी स्टार्ट हो जाती है, इलास्टिसिटी वहाँ पर खत्म हो जाती है।
अब नाउ फिर से मैं स्ट्रेस बढ़ाता हूँ, फिर से स्ट्रेस बढ़ाता हूँ, तो that is the D E, D region आएगा, that is the strain hardening region, ठीक है, स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन। और स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन क्या होता है, D E, that is the strain hardening region. और ये स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन आएगा because of disorientation of carbon atom. मेरा पॉइंट पर ध्यान रखना, स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन आएगा because of the disorientation of the carbon atom. यहाँ पर पहले मैंने बताया स्लिपिंग हो गई, इसके बाद क्या हम कर रहे हैं, हम लोड लगाएँगे ना, तो क्या होगा, यहाँ पर जो ये पैरेलल लेयर थी, ये जो पैरेलल लेयर थी इसमें क्या होगा, इस टाइप से हो जाएगा, इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से। तो अब इनको तोड़ पाना मुश्किल होगा। स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन मतलब यहाँ पर बहुत सारा स्ट्रेस लगाना पड़ेगा। अब यह क्या करेगा, डिसओरिएंटेशन आ जाएगा। डिसओरिएंटेशन मतलब पहले से तो ऐसे था, फिर ऐसे हो गया, अब इसको तोड़ना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, समझ में आया। अब इसको तोड़ना मुश्किल आ जाएगा, तो the molecular structure of mild steel will be change, therefore moment of atom get resistance, hence the strength of the resistance increase, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, डिसओरिएंटेशन के कारण यहाँ पर स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी रेजिस्टेंस की, ठीक है, ये रजिस्ट करेगा मतलब इजीली नहीं टूटेगा। यहाँ पर अगर किसी चीज़ में रेजिस्टेंस होगा तभी तो वो उस चीज़ को अपोजिट करेगा। जैसे रेजिस्टेंस कम हो गया ये खिसक गया, तो यहाँ पर रेजिस्टेंस बढ़ने लग जाएगा, समझ में आया। तो डी रीजन आपको क्लियर हो गया, what is D region, that is the strain hardening region, ठीक है। इसका डायग्राम भी मैंने आपको ये बता दिया, this is the strain hardening region. यहाँ पर कार्बन क्या होता है कि साइज मिसमैचिंग होने लग जाती है, ठीक है, मिसमैचिंग हो जाएगी तो ये टूटना आसान नहीं होगा। और point E is the ultimate point, ठीक है। stress strain की जो वैल्यू फाइंड करते हैं, stress strain की जो हमें डाटा मिलता है उसका जो मैक्सिमम पॉइंट होता है that is the ultimate point, ultimate point. इसके बाद अपना stress strain का कर्व नहीं मिलेगा। पॉइंट क्लियर है, ओके। अब आता है that is the point of E F, फिर से स्ट्रेस अपने आप गिर जाता है, ठीक है। In this region due to rapid decrease in cross section at a particular section, समझ रहे हो, रीजन ई एफ। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर समझना, इसको भी मैं एक चीज से क्लियर कराता हूँ। अब ये स्पेसिमेन है, समझना, ये स्पेसिमेन है। अब धीरे धीरे इस पर मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ, ये ऐसे पतला होता जाएगा, समझ रहे हो। तो ये क्या होगा, एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ पर स्पेसिमेन ऐसे ऐसे हो जाएगा, ये बिल्कुल पतला, कितना पतला हो गया यहाँ से। तो इस पॉइंट का जो एरिया होगा that is the E F, E F point पर आ गया, ठीक है। पहले तो थोड़ा सा ऐसा झटा था, लेकिन टेस्टिंग करते जाएँगे तो क्या होगा, एकदम इस टाइप का आ जाए, आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम कभी-कभी कप कॉन फेलर भी बोलते हैं, cup cone failure. Cup cone failure इसलिए बोलते हैं कि यहाँ पर इस टाइप का होगा स्पेसिमेन, ठीक है, ये, ये कप की तरह हो गया ना, इसलिए इसको कई बार बोलते हैं that is the cup cone failure, cup cone failure, ठीक है, कप कॉन फेलियर यहाँ से क्लियर हो गया। तो ये वाला रीजन होगा that is the necking region, ठीक है। नेकिंग रीजन मतलब समझ में आ गया कि rapid decrease in cross section, ये क्रॉस सेक्शन एरिया के रैपिड डिक्रीज होने के कारण ये कर्व बहुत फास्ट चलता है। और एफ आता है point of failure, fracture point, ठीक है, fracture point, point of failure बोल सकते हो। फ्रैक्चर पॉइंट यहाँ पर क्या होगा, पूरा फेल्ड हो जाएगा। मतलब ये जो है ना स्पेसिमेन अभी तक तो ऐसे चल रहा था और ये अब क्या होगा, इससे टूट जाएगा इस तरीके से, ये टूट के अलग हो जाएगा, ठीक है, specimen. That is the cup cone failure मैंने आपको बता दिया। तो stress strain relationship का what is the last point, that is the fracture point. रबड़ को खींचा खींचा खींचते गए और फाइनल एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां पर रबड़ पूरा टूट जाएगा, that is the fracture point. Clear है। और यहां से आपके एक से दो नंबर का क्वेश्चन हंड्रेड एंड वन परसेंट पूछा जाएगा, इसलिए इसको अच्छे से फिर से देख लेना। और मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि आपके पास हर एक ऐसा नोटिफिकेशन आता रहे। Thank you so much.